विस्थाफन मेरे और आपके लिए सायद महज एक सब्द होगा लेकिन विस्थाफन से जो लोग इसका दंस जहेल रहे हैं जो लोग इसका दंस जहेलते हैं सायद वो लोग इस सब्द के दर्द को समझ सकते हों सायद वो लोग विस्थापन की जो समस्या विस्थापन का जो दर्द है उसको वो समझ सकते हैं मेरे पीछे एक तस्बीर आपको मैं दिखा रहा हूँ दर असल ये पत्रातू की तस्बीर है ये तस्बीर उन लोगों की है जो पाँच दसक से विस्थापन से परिसान है दरसल सरकार के सामने और कमपनी के सामने लगातार ये आगरा कर रहे हैं निवेदन कर रहे हैं बिनर निवेदन कर रहे हैं और आज ये मजबूर है धरना पर दसन करने को ले करके मैं पूरी कहानी आपको बताता हूँ जो लोग यहाँ पर मौजूद है उनसे भी बात करूँगा लेकिन संचेप में आपको एक बात बता दू कि दरसल यह मामला है क्या दरसल PBUNL एक कमपनी है जो बिदूत पत्रातू बिदूत उत्पादन निगम लिमिटेड एक कमपनी है जो जब यह कमपनी बनाई गई थी तो आसपास के तकरीबन 25 गाओं है जिनका जमीन अधिगरण किया गया था तकरीबन 6,000 एकड जमीन इस पूरे प्लांट में लगा चाहे वो डेम से लेकर के जो पूरा प्लांट बना है उसमें इस जमीन को यूज किया गया है लेकिन तो नोकरी दी गई और नहीं धंग से उनको मुआपजा दिया गया आज भी कई ऐसे जमीन है जिन जमीनों को अधिगरण करनी की आवश्यक्ता है लेकिन अभी तक उसे अधिगरण नहीं किया गया वहीं दूसरी सबसे बड़ी बात कि कमपनी इन्हें विस्थापित मानती ह नहीं है एक तरफ सरकार कहती है कि आप विस्थापित हैं लेकिन जो कमपनी है जिन में इनका जमीन गया है वो कहती है कि आप विस्थापित नहीं है तो ये बड़ी विंडमना है सरकार आई सरकार चली गई जन परतिजी ने बने बदले सब चीज चलता रहा लेकिन पांच दसक से आज तक ये लोग वहीं खड़े हैं जहां पर आज से 50 साल पहले इनके दादा पर दादा और पिता खड़े थे मैं उन लोगों से बात करता हूँ कि समस्या क्या है और किन परिसानियों से पिछले पांच दसक से वह जूज रहे हैं मेरे साथ ये जो बिस्थापित प्रभावित संगर्ष मोर्चा के अद्दक्ष है उन से पहले बात करने की कोशिस करेंगे क्योंकि उनके तातोधान में यह जो अनिश्चित कालीन प्रदर्शन आयोजित की गई है निश्चित तोर पे बिप्रित परिस्थिती है कोरोना के इस बिप्रित परिस्थिती में भी आप लोग धर्ना परदर्शन करने को मजबूर है क्या वज़ा है क्यों कोरोना काल में भी आप लोग परदर्शन कर रहे है इसका सबसे बड़ा वज़ा है कि कोरोना काल में अब ऐसे में सवाल उठता है कि कोरोना केवल हम लोगों के लिए है कि सभी लोगों के लिए है अगर कोरोना है तो यहां काम लॉक्डाउन में जिस तरह बंद था अभी भी बंद होना चाहिए तो हम लोग को संकर्स नहीं होगा लेकिन में जो कारण है बहुत बड़ा कारण हम हम लोग अपने अस्तुत की लाड़ाय लड़ रहे हैं कि 6,000 एकड जमीन में फिटी पेस से फैक्टरी प्रजेक्ट का निर्मान हुआ आज तक बहुत सारे लोगों को मुआपचा तक नहीं मिला किसी को नोकरी नहीं मिली पुनर्वास जिसका जमीन घर गया आज वो विचारा प्लाइन कर गया उसका कोई ठोट ही काना नहीं अईसे में पिटी पेस प्लांट जो बना तब से हम लोग हमारे पुर्वा जार हम लोग संगस रहते हैं इसी पीच पिभेने लाई और सीधा उसका कहना है कि हमारा प्लांट जो बन रहा है वो जमीन जार्खन सरकार ने दिया आप लोग हमारा बिस्थापित नहीं है ऐसे में हम लोग के सामने एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा है कि हमारी जमीन पर जो प्रजेक्ट बनी और जो बन रही है उसका हम बिस्थापित नहीं है तो पिर हम किसका बिस्थापित है किसका परभावित है सरकार से कोई बार्टा की परियास चल रही है सफ़ार के तरफ से कुछ सफल बारता प्रशासन के तरफ से कमपनी के तरफ से सरकार से साथ फरवरी 2006 नोग को यहाँ के तधकालिन उपाइफ सिरी ए दोडे ने बार्टा किया था उन्होंने विलेज एड़ाजरी कमिटी बनवाने का आस्वासन दिया विलेज वाईज सबका सर्वे करके विश्थापितों परभावितों की सुची बनाकर पहचान पत्र इसू करने का आस्वासन दिया और यह भी आस्वासन दिया कि एंटीपीशी के चेर्मेन के साथ मार्च 2016 में सारा डोकुमेंट कम्प्लीट करके हम लोग वार्ता करेंगे आप लोग को नौकरी मुआपजा पुनर्वास के मुद्दे को हल किया जाएगा लेकिन आज तक वो जश्च का तसरा केवल कागज में मिनट से है तो निश्ची तोर पे कागजों में ही बाते होती रही जमीन पर कुछ नहीं और भी कुछ लोग है उनसे भी जानने की कोशिज करेंगे कि परदर्सन कर रहे हैं आप लोग क्या मांग है यह जो प्रद्रसन हम लोग नोखरी चाहिए जो पीवी येन परांट खुला है उसमें नोखरी चाहिए और जो यह जमीन गया था सब्सक्राइब कर देखें और इन चेहरों को देखें पूरे देश में जिस तरीके से कोरोना का संक्रमन फैला हुआ है ऐसे में कितनी मजबूरियां होंगी जिसको लेकर के आज ये लोग यहां पर मौजूद हुए है अनिस्चित कालीन धरने के लिए आखिर क्यों सरकार कर क्या रही है सवाल ये है कि इसके जब जाड़कन का निर्मान हुआ था उ तमाम सवाल हैं जो मूँ खोले आज सरकार के सामने खड़ी है और भी कुछ लोग है उनसे भी बात करने की कोशिस करते हैं मेरे पीछे कुछ लोग है इनसे बात करते हैं क्यों यहां पर मौजूद में है हम लोग पिछले लगवग हुमारे दादा पर दादा लगवग 50 साल अब यही बात हो गई बदवा मजदूरी बाप दादा बदवा मजदूरी कियें तो बच्चे भी करेंगे यानि बाप दादा नोकरी मांगे तो बच्चे भी मांग रहे कंपनी से लेकिन ना तो कंपनी सुनने को त्यार है ना सरकार कुछ मैलाई भी यहां पर हैं उनसे भी पर आप लोग का एक जिस गया का जमीन है और जिस पंचाय से उसमें से में एक एक बंदे को नोगरी क्या है मौ आजा ही नहीं मिला और नहीं है देखे तो अब एक नया सब भी सुन लिजे रिफ्यूजी विस्थापन के बाद अब इनको रिफ्यूजी बना दिया गया और भी कुछ मैला है उनसे भी बात करते हैं क्यूं आई है यहां भी रोजगार है जमीन के जग़ा नोक्री दी जाए ठकते हैं कि नहीं करोना है करोना करोना तो अभी तीन-चार महीने पहले की बात है कितने साल हो गये जमीन को अधिगर्ण की काफी समय हो गया काफी समय हो गया ठकते जा जा रहा है कभी तक कुछ भी नहीं हो रहा है लेकिन यह कहना है कि नहीं सभी को पूर्ब की सरकार में कुछ किया नहीं कुछ तो वह सब देख रहे होंगे बकाइदा बेंच लगा करके यहां पर चौकी लगाया गया है और यह अनिश्चित कालिन धर्ना की यह तस्वीर अनिश्चित तोर पे राज्ये से कह सकते हैं कि एक बड़ी तस्वीर कहीं न कहीं सरकार को बताने की कोशिस सरकार से एक आग्रह कंपनी से एक सब्सक्राइब लिए और लोगों से जमीन अधिगरण किया गया जमीन लिया या ओने पोने दाम में जो मौपजा उनको दिया और कई पर बिछालare जानमी कि पहला कुरूद भी देख सकते हैं। दोसे भाजनली चंट कि क्धस कर एंधार और्य व्हेंट से अनुए। भी들 पार प्रश्णुद हैं। के बाद भी अंदोलन जा रहे हैं कुछ और भी लोग हैं इधर सामने अगर देखेंगे उनसे भी बात करने की कोशिस करेंगे कि क्या समस्या है क्यों आए हैं इतनी बड़ी संख्या में जिस तरीके का धर्ना परतासन कर रहे हैं क्या क्या दिकत है कि हमारे जमिन जाने के प्लांट और ये पूरा प्लांट और ये डेम और जो ये पूरा पत्रातू बिजली उपादन जो निगम लिमिटेट जो है इसके लिए लिया गया था इस प्लांट के लिए निश्ची तोर पे एक बार फाइनल फिर चलते हैं जो विस्ताफित प्रभावित संखर्श मोर्चा के जो अध्यक्ष हैं आदिती जी उनसे बात करते हैं एक बार कि उनका अब अगर सरकार नहीं सुनती है तो आगे क्या और यहां के थाना के इंश्चार्ज इंस्पेक्टर साब उनके पहल पर प्यवेनल के दो अधिकारी आये थे और यहां पर सबके सामने उन्होंने कमिट्मेंट करके गया कि रिटेन लेटर पर वारता के लिए भेजा जाएगा लेकिन अभी तक उन्होंने कोई लेटर हम लो हैं जो को समर्थन कर रही है बर्तमान में आपके जितनी पार्टिय हैं और मोर्चा मोर्चा में जितने लोग हैं जपी पार्टियूर से बिलौंग करते हैं आधीकार को लड़ाई लड़ göz जो कमपनी से है, सरकार से है, उन लोगों से है, जो इस कमपनी के मालिक हैं, जो सरकार है, जिन लोगों ने जमीन का दिगरण किया, मुआपजा ओने पौने दाम में दिया, कहीं मुआपजा मिला नहीं, किसी को नौकरी मिली तो किसी को नौकरी मिला नहीं, यह तमाम सवाल है, अनिश्चीत कालीन धर्ना करने के लिए ये तस्वीर केवल जाडखन के पत्रातू से ही नहीं अगर आप पूरे सूबे को अगर देखेंगे तो कई जगों से ये तस्वीरे आपको देखने को मिलेगी विस्थापन मेरे और आपके लिए सब्द होगा लेकिन इनके लिए एक बिनासकारी सब्द है इस चीज को सायद इस दर्द को यही समझ पाएंगे